प्रेम दिवस था उस दिन, प्रेम दिवस था वैलेंटाइन डे, चौदह फरवरी। हमने बयालीस बेटे उस दिन खोए। गुरुवर मैं आपकी उपस्थिति में खड़ा हूं, बयालीस बेटे इस देश के शहीद होते हैं वैलेंटाइन डे पर, प्रेम दिवस पर। इसलिए एक घोषणा मैं इस देश के प्रबुद्ध समाज के बीच करना चाहता हूं, अगर वो घोषणा ठीक लग जाए तो फिर आपका समर्थन मुझ तक और इस संस्कारी मंच तक पहुंचे। वैलेंटाइन डे पर इस देश के बयालीस बेटे शहीद हुए हैं, इसलिए अब हिंदुस्तान में कभी वैलेंटाइन डे नहीं मनाया जाना चाहिए।
वाह
शुक्रिया आपका कि आपने मेरा साथ दिया। और अगली टिप्पणी पर और तालियां उठा दीजिएगा कि वैसे तो इस देश में वैलेंटाइन डे मनाने की कोई जरूरत नहीं है, फिर भी बहुत मजबूरी में अगर मनाना भी पड़े तो बाजार से गुलाब के दो फूल खरीदिएगा, एक उसको दीजिएगा जिससे आप मोहब्बत करते हैं, एक उनको चढ़ाइएगा जो इस वतन से मोहब्बत करते हैं।
वाह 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 जिंदा जियो।
बहुत आभार, नमन आपको। तब एक कविता आपको सौंप रहा हूं। हमने सोचा कि पंद्रह तारीख को हमारे दरवाजे पर जो अखबार आएगा उस पर गुलाबों के फूल छप के आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ साहब। फूलों की जगह वो अखबार कैसा आया यह आज की रात मैं आपको बताना चाहता हूं। एक कविता नई, जिन लोगों ने पहले भी सुन रखा है उनके लिए और जो पहली बार सुन रहे हैं उनके भी लिए एक नई कविता लेकर आया हूं। एक बार मैं चाहता हूं कि पुलवामा के उन बयालीस बेटों के लिए अगर एक कविता झाड़ोल के इस मंच से होनी चाहिए तो एक बार तालियों की गड़गड़ाहट से जरा बताएं। मैं प्रारंभ करना चाहता हूं। <clears throat> पहला बंद सौंप रहा हूं, शुद्ध कविता आप लोगों को सुना रहा हूं कि वो अखबार कैसा आया। अगर पहुंच जाऊं तो फिर आपकी संवेदना भी चाहिए, आपका आशीर्वाद भी चाहिए। कविता प्रारंभ करता हूं, सुनिएगा। निवेदन कर रहा हूं कि जिसमें क्रंदन छपा हुआ है लुटे हुए परिवारों का। मैं वो अखबार दिखा रहा हूं आप तमाम लोगों को, आप तमाम लोगों को, अगर दिख जाए तो फिर दरवाजा खोलिएगा। कि जिसमें क्रंदन छपा हुआ है लुटे हुए परिवारों का, जिसमें चित्र छपा है मां के बहते अश्रुधारों का, जिसमें तिरस्कार अंकित है अपने वीर जवानों का, जिसमें एक बवंडर उठता है बेतुके बयानों का। हिम्मत है तो तुम भी पढ़ लो सारी खबरें लाया हूं, हिम्मत है तो तुम भी पढ़ लो सारी खबरें लाया हूं। प्रेम दिवस का खून सना अखबार फेंकने आया हूं, प्रेम दिवस का खून सना अखबार। कविता पर इतनी बजती है साहब। प्रेम दिवस का खून सना अखबार फेंकने आया हूं, वे सरहद के सूरज थे जो अस्ताचल की ओर गए। अगर आप में संवेदना जीवित होगी तो अगली पंक्ति पर मुझे कुछ कहना नहीं पड़ेगा। मैं छह पंक्तियां पढ़ता हूं, आपको एक दृश्य दिखा रहा हूं, सुन लीजिएगा।
कि वे सरहद के सूरज थे जो अस्ताचल की ओर गए, दीवाने थे भारत माता के आंचल की ओर गए, दीवाने थे भारत माता के आंचल की ओर गए, कल की कहकर वे बच्चों से बात अधूरी छोड़ गए। एक दिन पहले अपने छोटे छोटे बच्चों को ये तो कहा होगा, बेटा हम आज बिजी हैं तो मैं कल फोन करते हैं। उन बच्चों के लिए वो कल कभी नहीं आएगा जब उनका पिता उनको फोन करके बात करेगा। कल की कहकर वे बच्चों से बात अधूरी छोड़ गए, मातृभूमि के लाल गुलाबी रात अधूरी छोड़ गए, मातृभूमि के लाल गुलाबी रात अधूरी छोड़ गए। बारूदी विस्फोट हुआ बापू की लकड़ी टूट गई, बारूदी विस्फोट हुआ बापू की लकड़ी टूट गई। कितने ही परिवारों के आंगन की तुलसी रूठ गई, कितने ही परिवारों के आंगन की तुलसी रूठ गई, कितने ही परिवारों के आंगन की तुलसी रूठ गई। चार घटनाएं बताता हूं आपको छोटी छोटी सी। जयपुर के पास का एक शहीद होता है रोहिताश लांबा। रोहिताश लांबा के तीन महीने के बेटे को शमशान में ले जाया जाता है और रोहिताश की चिता को आग लगवाई जाती है। तीन महीने का बेटा। कन्नौज के शहीद होते हैं प्रदीप सिंह यादव। प्रदीप सिंह यादव की छह साल की बेटी से उनके चिता को आग लगवाई जाती, मुखाग्नि दिलवाई जाती है। तीसरी घटना सुनिए, उत्तराकाशी का शहीद होता है मोहनलाल। मोहनलाल का शव जब उसके घर पे पहुंचता है तो उसकी बेटी गंगा पहले रोती है और फिर अपने पिता को सलामी देती है और फिर रोकर यह कहती है कि मुझे मेरे पिता वापस चाहिए। चौथी घटना सुनिए, शायद वो कविता से बड़ी घटना है। अगर आप तक वो बात पहुंच जाए तो फिर सम्मान वीरता का कैसे होता है ये मैं देखना चाहता हूं। कोटा का एक शहीद होता है हेमराज मीणा। हेमराज मीणा का शव जब उसके गांव विनोद कला में पहुंचता है तो पूरा गांव रोने लगता है, पूरा परिवार रोने लगता है। तब हेमराज की पत्नी मधुबाला अपने घर के दरवाजे से बाहर निकलती है और ये बात कहती है कि मेरा पति मरा नहीं है, शहीद हुआ है, इसलिए रोना धोना बंद करो और भारत माता की जय लगाना शुरू करो। जिस देश की, जिस राज्य की बेटियां, जिस राजस्थान की बेटियां इस भाषा में बात करती हों, दो पंक्तियां, दो बंद मैंने कविता के नाम पर कहे हैं, लेकिन अब मैं जो बंद कहने जा रहा हूं वो संवेदना के नाम पर है। आपके मन में उस बेटी के लिए संवेदना पैदा हो जाए तो फिर कसम है आपको कि दोनों हाथ ऊपर उठाकर उस बिटिया का जितनी देर तक हो सके सम्मान कीजिएगा। उसके लिए पंक्तियां पढ़ना चाहता हूं, सुन लीजिएगा, निवेदन करना चाहता हूं।
कि मीलों दूर खड़ी थी मां पर उसकी सांसें धड़क गई, मीलों दूर खड़ी थी मां पर उसकी सांसें धड़क गई, नई नवेली दुल्हन के हाथों की मेहंदी सुलग गई, नई नवेली दुल्हन के हाथों की मेहंदी सुलग गई।
वाह
बहना फोटो देख रही थी लेकिन शीशा टूट गया, बहना फोटो देख रही थी लेकिन शीशा फूट गया। आंगन के पीपल वाला मन्नत का धागा टूट गया, आंगन के पीपल वाला मन्नत का धागा टूट गया। शेर हुआ है ढेरी और गठरी में बंद कर आया है। छह फीट का भर्ती हुआ था, एक रुमाल में बंद कर आ गया। कैसे सहन किया जाए? चार पंक्तियां देता हूं उस बेटी के लिए, कितने हाथ उठते हैं कि शेर हुआ है ढेरी और गठरी में बंद कर आया है, लेकिन छोटी सी बेटी ने फिर इतिहास रचाया है। कोमल हाथों से गठरी की गांठ खोल कर आई है, कोमल हाथों से गठरी की गांठ खोल कर आई है। बेटी अपने पापा को जय हिंद बोल कर आई है,
वाह है वाह वाह। एक बार दोनों हाथ ऊपर उठाकर जोरदार तालियां बजाकर अभिनंदन करें। जिंदाबाद अशोक, वाह
बेटी अपने पापा को जय हिंद बोल कर आई है, बेटी अपने पापा को जय हिंद बोल कर आई है, बेटी अपने पापा को जय हिंद बोल कर आई है। सिरोही के न्यायाधीश महोदय के पास जाते हैं कुछ वकील और ये बात कहते हैं कि शहीदों की श्रद्धांजलि में एक सभा की, हुजूर आइए। तो उन्होंने कहा कि ऐसे ऐरे गेरे रोजाना कई मरते हैं, मुझे शोक व्यक्त करने का कोई शौक नहीं है। जयपुर की निम्स यूनिवर्सिटी में चार कश्मीरी लड़कियां हमारे बयालीस बेटों की शहादत पर खड़े होकर जश्न मनाती है और भारत विरोधी नारे लगाती है। पंजाब की गलियों में खड़ा होकर गुरु गोविंद सिंह की परंपरा का एक जिम्मेदार बेटा जब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की वकालत पर उतरता है तो मुझे लगता है कि जिसका काम चुटकुलों पे हंसना रहा हो वो बलिदान की परंपरा को जान भी क्या सकता है।
वाह वाह।
आभार आपका। देश के ऐसे बदतमीज बुद्धिजीवियों के लिए एक बंद पढ़ता हूं। मैंने सर्वाधिक गुस्से में जो कहा है वो आप सर्वाधिक उत्साह में सुन लेंगे तो मेरी कविता सार्थक हो जाएगी कि प्रेम ग्रंथ के इन गीतों को बोलो कब तक गाना है, कब तक। आप कहते हैं कि प्यार मोहब्बत से सारे मसले हल हो जाएंगे। कैसे होते हैं मसले हल? मैं निवेदन करना चाहता हूं कि प्रेम ग्रंथ के इन गीतों को आखिर कब तक गाना है, सरहद पर चर्चा का चिमटा कितना और बजाना है, सरहद पर चर्चा का चिमटा कितना और बजाना है। गुलदस्ते कब तक देंगे हथियार चलाने वालों को, गुलदस्ते कब तक देंगे हथियार चलाने वालों को। कहाँ प्यार मिलता है बोलो प्यार दिखाने वालों को, कहाँ प्यार मिलता है बोलो प्यार दिखाने वालों को। जरा गुस्सा दिखे इस बार झाड़ोल का, मेवाड़ के बेटों का। कहाँ प्यार मिलता है बोलो प्यार दिखाने वालों को। तो तुमको तो भाषण देकर केवल अवरोधी होना है, तुमको तो भाषण देकर केवल अवरोधी होना है, युद्ध विरोधी होना भी तो राष्ट्र विरोधी होना है, युद्ध विरोधी होना भी तो राष्ट्र विरोधी होना है। जिनका खून नहीं खोला है देख खून की धारों को, जिनका खून नहीं खोला है देख खून की धारों को, हिंदुस्तानी नहीं बोलना उन घर के गद्दारों को। हिंदुस्तानी, जरा दोनों हाथ ऊपर उठाकर आशीर्वाद दीजिए अपने कवि को।
वाह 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 वाह,
हिंदुस्तानी नहीं बोलना उन घर के गद्दारों को। एक आवाज आती है पुलवामा के बाद कि अगर इस्लाम पर कोई खतरा होगा तो हिंदुस्तान के मुसलमान पाकिस्तान के साथ में आकर खड़े हो जाएंगे। एक बात जब उधर से आई तो अजमेर दरगाह के जो दीवान ख्वाजा जैनुल आबेदीन अली, उन्होंने एक बयान दिया। मैं उस बयान को आप लोगों के बीच गाना चाहता हूं। आदरणीय डॉक्टर कुमार विश्वास यहां पर विराजमान है, मेरे बहुत आदरणीय बड़े भाई बुद्धि प्रकाश दाधीच हैं, बल्लू भाई हैं, योगिता चौहान हैं। मैं इन चारों को और विशेषतः डॉक्टर साहब आपको सौंपना चाहता हूं कि hindi kavita में कोई काम किया है अगर सद्भावना का, तो मैं कविता का प्राण बंद आप लोगों को आज की रात सौंप रहा हूं। मैंने जो सर्वश्रेष्ठ लिखा है इस कविता में, अगर वो आपको दे दूं तो फिर तालियों का एक तूफान अजमेर की सीमाओं को स्पर्श करे। मैं कुछ कहना चाहता हूं आपके बीच। उसने जो बयान दिया हमारे दरगाह के दीवान ने, उस बयान को सुनकर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के चेहरे पर पसीना आ गया होगा, यह मेरा दावा है। तब मैं कविता का यह बंद सौंपता हूं, सुनिएगा कि मंदिर वाला दीप बुझा तो रोई यहां मजारे हैं, मंदिर वाला दीप बुझा तो रोई यहां मजारे हैं, राम मरा है तो रहीम की आंखों में अंगारे हैं, राम मरा है तो रहीम की आंखों में अंगारे हैं, राम मरा है तो रहीम की आंखों में अंगारे हैं।
स्वागत। आहा, जय हो।
तुमने तो बारूद दिया नफरत के सभी अलावों को, लेकिन तोड़ नहीं पाओगे भारत के सद्भावों को, लेकिन तोड़ नहीं पा, आभार आपका, लेकिन तोड़ नहीं पाओगे भारत के सद्भावों को। सौ सौ बार सलाम हमारा ख्वाजा के दीवाने को, सौ सौ बार सलाम हमारा ख्वाजा के दीवाने को, जिसने अपना सीना तान कहा है यहाँ जमाने को।
आहा, वाह
और क्या कहा वो बोलना नहीं, गाना चाहता हूं। और ठीक लग जाए तो मेरी कविता की सर्वाधिक तालियां मुझे अब चाहिए आपकी। मैं बहुत मेहनत अगर कर रहा हूं कविता के नाम पर तो आपका आशीर्वाद चाहिए मुझे कि सौ सौ बार सलाम हमारा ख्वाजा के दीवाने को, जिसने अपना सीना तान कहा है यहां जमाने को कि जिन्होंने हमला बोला है अपने यहां निहत्थों पर, उसने पाकिस्तान को भी कहा और देश की सरकार को भी कहा कि जिन्होंने हमला बोला है अपने यहां निहत्थों पर, सरकारों प्रतिबंध लगाओ पाकिस्तानी जत्थों पर, सरकारों प्रतिबंध लगाओ पाकिस्तानी जत्थों पर, जब तक ये आतंकी ताकत चकनाचूर नहीं होगी, जब तक ये आतंकी ता, ताकत चकनाचूर नहीं होगी, कोई भी पाकिस्तानी चादर मंजूर नहीं होगी।
वाह, हाँ। हाँ। वाह, जी जिंदाबाद, वाह
शुक्रिया, thank you so much. तालियां कम रह गई आपकी, जरा हाथ उठा दीजिए, इस सद्भावना के लिए हाथ उठा दीजिए।
वाह भाई अशोक, जय हो जय हो।
जब तक ये आतंकी ताकत चकनाचूर नहीं होगी, कोई भी पाकिस्तानी चादर मंजूर नहीं होगी। कविता पूरी हो गई थी, लेकिन तेरह दिन बाद हमारे बेटों ने जो एयर स्ट्राइक की, मंगलवार का दिन था हुजूर उस दिन, तब बात आपका कवि यहां पर खड़े होकर करना चाहता। कहना कुछ नहीं है, अब जो होना है वो मुझे पहले से दिखाई दे रहा है। आखिरी बंद कविता का आपको सौंप रहा हूं, सुन लीजिएगा कि आसमान में उड़कर अपने मान शौर्य के क्षीर चले। दूसरी पंक्ति पर आपको पता चल जाए कि क्या पढ़ रहा हूं तो मुझे सूचित कर दीजिएगा कि आसमान में उड़कर अपने मान शौर्य के क्षीर चले, आसमान में उड़कर अपने मान शौर्य के क्षीर चले, पुलवामा का बदला लेने भारत मां के वीर चले, पुलवामा का।
वाह, जिंदाबाद,
आभार, प्रणाम है आपकी कविता की समझ को।
वाह वाह,
पुलवामा का बदला लेने भारत मां के वीर चले। अगर इस पर इस पर इतना आपने कर दिया तो आगे जो पढ़ना चाह रहा हूं, आगे जो पढ़ने जा रहा हूं, उस पर तो जैसे सौ परमाणु विस्फोट हो जाएंगे इस पांडाल में। इस दावे के साथ पढ़ना चाहता हूं कि पुलवामा का बदला लेने भारत मां के वीर चले, पुलवामा का बदला लेने भारत मां के वीर चले, उड़ते लाहौरी बाजों के खंजर से पर काट दिए, उड़ते लाहौरी बाजों के खंजर से पर काट दिए, रणवीरों ने संगीनों से दुश्मन के सर काट दिए, रणवीरों ने संगीनों से दुश्मन के सर काट। रोक कर रखिए, अगली दो पंक्तियां बोल रहा हूं कि रणवीरों ने संगीनों से दुश्मन के सर काट दिए, रणवीरों ने संगीनों से दुश्मन के सर काट दिए, महासमर में हमने अपना चक्र सुदर्शन चला दिया, महासमर में हमने अपना चक्र सुदर्शन चला दिया, मंगल के दिन हनुमान बनकर लंका को जला दिया।
जय हो, वाह, जियो, वाह वाह भाई अशोक जिंदाबाद,
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। वहां रख दीजिएगा। आसमान में हाथ उठाइए जरा एक बार और फिर तालियों की गड़गड़ाहट कीजिए, लगेगा कि मैंने कहीं काव्य पाठ किया है। मंगल के दिन हनुमान बनकर लंका को जला दिया, मंगल के दिन हनुमान बनकर लंका को जला दिया, तो राष्ट्र शौर्य के देवालय का चंदन वापस लाई है।
हाँ।
राष्ट्र शौर्य के देवालय का अगली चार पंक्तियां, वो क्रिकेटर है, बयालीस हमारे गए लेकिन तीन सौ उनके भी गए हैं। तब एक बात अगर कर दी हो क्रिकेट की भाषा में तो फिर बताइएगा। अंतिम चार पंक्तियां कविता की आपको सौंप रहा हूं कि राष्ट्र शौर्य के देवालय का चंदन वापस लाई है, राष्ट्र शौर्य के देवालय का चंदन वापस लाई है, तो सेना भारत माता का अभिनंदन वापस लाई है, सेना भारत माता का अभिनंदन वापस लाई है, सेना भारत माता का अभिनंदन वापस लाई है, सेना भारत माता का अभिनंदन वापस लाई है। हम भारत के युद्धवीर हैं, रखते नहीं उधारी हैं, हम भारत के युद्धवीर हैं, रखते नहीं उधारी हैं, हम भारत के युद्धवीर हैं, रखते नहीं उधारी हैं। पी ओ के में इसीलिए ये ट्रिपल सेंचुरी मारी है, पी ओ के में इसीलिए ये ट्रिपल सेंचुरी मारी है, पी ओ के में इसीलिए ये ट्रिपल सेंचुरी।
ए, वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद।
बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। ये कविता पूरी हुई।